Hello everyone, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइज आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूं हाईएस्ट सैलरी जॉब की। काफ़ी सारे स्टूडेंट मेरे से ये चीज़ पूछ रहे थे कि मैम ऐसी कौन सी जॉब है जिसमें हमें हाईएस्ट सैलरी मिल सकती है, या फिर ऐसा कौन सा करियर ऑप्शन है जिसमें हमें हाईएस्ट सैलरी मिलेगी। सो गाइस सबसे पहले तो देर आर अनलिमिटेड ऑप्शंस, आपके सामने इतने सारे ऑप्शंस हैं, कोई भी चूज करो। आप पायलट बन सकते हो, उसमें भी बहुत पैसा है। आप चाहे तो किसी कंपनी के सीईओ, एमडी बन सकते हो, बहुत पैसा है। आप चाहे तो ऑफिसर रैंक पर इनकम टैक्स ऑफिसर बन जाओ, आईएएस ऑफिसर बन जाओ, बहुत पैसा है गाइस। और ज़्यादा नहीं तो पॉलिटिशियन बन जाओ, उसमें तो बेइंतहा पैसा है। लेकिन गाइस यहाँ पे बात ये चीज़ आती है कि हम लोग अपना करियर ऑप्शन डिसाइड कर रहे हैं पैसे को लेकर, यानी कि पैसा किस लाइन में जाता है हम तो उसी लाइन में जाएंगे। तो गाइस क्या आपको ये डिसीजन सही लग रहा है? खुद से एक बार अपने आप से पूछो कि आपको ये चीज़ सही लग रही है कि हम वो करियर ऑप्शन चूज करें जिसमें सबसे ज़्यादा पैसा है। आपने बहुत लोगों को देखा होगा जो बहुत अच्छी जॉब पर है, बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं, लेकिन चेहरे पर कभी खुशी नहीं होती, अपने काम को कभी एंजॉय नहीं कर रहे होते। नाइन टू फाइव घर आते हैं, बहुत थक गया, बहुत मेहनत करके आया हूँ, और ज़्यादा हुआ तो साल में एक दो ट्रिप काट आते हैं पैसा जोड़ के, है ना। तो वो सिर्फ पैसे को देखकर उन्होंने जॉब करी थी। लेकिन कई लोग ऐसे हैं जो अपने काम को, अपने पैशन को इतना एंजॉय करते हैं और बहुत ऊंचाइयों पर, बहुत तरक्की वो लोग छूते हैं और बहुत पैसा कमाते हैं। एक एग्जाम्पल दूँ, देखो इसमें सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपके सामने देती हूँ, सचिन तेंदुलकर। लाइक अभी मेरे नाम माइंड में वही नाम सबसे ज़्यादा आ रहा है, क्योंकि आप सोचना गाइज इस चीज़ को, जब उन्होंने डिसाइड किया था कि मेरे को खेलना है, तो क्या उन्होंने इस चीज़ के बेस पे डिसाइड किया था कि मुझे खेलना है क्योंकि मुझे इसमें बहुत पैसा कमाना है? क्या ये सोच थी उस समय उनकी कि मुझे ना ये क्रिकेट खेलना है क्योंकि मुझे पैसा कमाना है? ऑफ कोर्स नॉट. उन्होंने ये खेल इसलिए स्टार्ट किया था क्योंकि उन्हें इस खेल को खेलने में मज़ा आता था, उनको क्रिकेट खेलने में मज़ा आता था, उनको ये पसंद था, इसलिए उन्होंने इस खेल को चुना। और आज आप सचिन तेंदुलकर का देख सकते हो, कोई कॉम्पिटिटर नहीं है। उन्होंने पैसे के पीछे नहीं भागे। आज की डेट में पैसा उनके पीछे भाग रहा है और सचिन तेंदुलकर आगे आगे भाग रहे हैं, लेकिन पैसा उनके पीछे भाग रहा है। क्यों भाग रहा है? क्योंकि उन्होंने जिस चीज़ में उनका इंटरेस्ट था, जिस चीज़ को काम करने में उनको अच्छा लगता था, उन्होंने उसे चूज़ किया और उसमें अपने आप को एक्सपर्टाइज बनाया। तो इनसे हमें क्या सीखने को मिल रहा है? सबसे पहली चीज़ तो गाइज ये कि अपने इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई करो। मे बी आप अभी ट्वेल्थ पास करके निकले हो, कॉलेज कर रहे होगे, अगर आपने अभी तक अपने इंटरेस्ट को आइडेंटिफाई नहीं किया है तो कब करोगे गाइज? इतना तो यानी कि बारहवीं तक तो हमें एक सेम पैटर्न में पढ़ना ही होता है, यानी कि फर्स्ट टू ट्वेल्थ तो हमें करनी ही करनी है। उसके बाद जाके हमें अपना समय आता है कि हमें अब कुछ डिसाइड करना है। कहते हैं ना, एक एक कश्ती तो हमें पार करनी है, उसके बाद अब अपनी नाव बनाने की ज़रूरत है। तो अपनी नाव किसी और के हाथों में मत दो, पैसे को देख के मत चूज़ करो, अपनी नाव उस बेस पर डिसाइड करो कि आपको क्या करने में मज़ा आता है, किस काम को करने में आप थकते नहीं हो, किस काम को करने में आप दिन रात एक कर सकते हो। जब घर वाले रोके तो हमें थोड़ा सा ये होता है कि और करना है अभी ये काम। ऑफ कोर्स लड़की छेड़ने नहीं जाना, उसमें तो पिटाई होगी आप लोगों की, लेकिन वो काम गाइस, मजाक से हटके वो काम गाइस जो काम में आपको मज़ा आता है, इंटरेस्ट है। कई स्टूडेंट्स ये कहते हैं कि मैम कैसे पता लगाएं कि हमारा इंटरेस्ट है इस चीज़ में, तो गाइस इंटरेस्ट पता लगाना कोई मुश्किल बात नहीं है। कब पता लगाओगे? बारहवीं के बाद, कॉलेज के बाद, कब? बहुत आसान है। जिस चीज़ को करने में आपको मज़ा आता है, बहुत बार बता चुकी हूँ मैं ये चीज़, जिस चीज़ को करने में नहीं थकते वही आपका इंटरेस्ट है। पता लगाओ, नहीं पता लगा रहे तो लगाओ, ये आप ही का काम है, आपका करियर ऑप्शन है। लड़की ढूंढते हैं ना शादी के लिए, लड़का ढूंढते हैं खुद से शादी के लिए, नहीं हमारी शादी है, पेरेंट्स कैसे चूज़ करेंगे, हम खुद चूज़ करेंगे ना। तो जब आप वहाँ पर अपना सोच सकते हो कि मेरी शादी है, मैं ही डिसाइड करूँगा या करूँगी, तो यहाँ पर क्यों नहीं, ये भी तो आप ही का करियर ऑप्शन है ना, तो हम किसी और पर क्यों छोड़ देते हैं। आप बता दो क्या करें यार लाइफ में, आप बताओ ना क्या सही है मेरे लिए। क्यों आप क्यों नहीं डिसाइड कर रहे कि आपके लिए क्या सही है? कब पता लगाओगे? बारहवीं के बाद या कॉलेज में कब पता लगाओगे? अगर नहीं लगाया तो गाइस पता लगाओ कि आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है, और जब आप उस काम को करोगे ना तो उस काम को करने में मेहनत और एक्सपर्टाइज लेके आओ, यानी कि इस काम को तो मेरे से बेहतर कोई ना कर सके, ये जज्बा, मैं इस काम को बहुत बेहतर तरीके से कर सकता हूँ, सबसे अच्छे तरीके से मैं कर सकता हूँ, ये जज्बा लेके आओगे ना, आप उस काम में एक्सपर्टाइज हो जाओगे। और फिर देखना जब आप उस काम में माहिर हो जाओगे, ऊंचाइयां अपने आप आप छुओगे और पैसा आपके पीछे भागेगा। सचिन तेंदुलकर की लाइफ एक्सपीरियंस से आप ये चीज़ सीख सकते हो कि उन्होंने पैसे के पीछे नहीं भागे थे, वो काम के पीछे भागे थे, और आज उनका काम बोलता है, उनकी खेल, उनका खेल बोलता है और पैसा इसलिए उनके पीछे भाग रहा है। तो आप जो ये डिसीजन ले रहे हो ना हाईएस्ट सैलरी को देख के, सबसे बड़ा डिसीजन गलत हो सकता है। मे बी आप कोई ऐसी जॉब लग जाए आपको जहाँ पे आपको बहुत अच्छी सैलरी मिल रही हो, बट काम करने में मज़ा नहीं आता, क्या होगा? ज़िंदगी जी रही, जी नहीं रहे होगे, काट रहे होगे, नाइन टू फाइव की जॉब कर रहे होगे, घर पे आओगे, थकोगे, सो जाओगे और थोड़ा बहुत पैसा जोड़ के कोई फॉरेन ट्रिप हो आओगे, घर खरीदोगे, बच्चे होंगे, बस ये चीज़ होगी, लेकिन अपनी लाइफ को जियोगे नहीं। तो जीना है, काटना नहीं है। काटते तो मतलब लाइफ तो कटती चली जाती है अपने आप, लेकिन उसमें किस तरीके से उसको जीना है, उस अपने काम को कैसे एंजॉय करना है, तभी कर पाओगे जब उसमें आपका इंटरेस्ट है। मज़ा आता है यार, रात को दो या तीन बजे, चार बजे भी उठा दो, मेरा काम है, मैं थकता नहीं हूँ। आप बहुत लोगों में ये चीज़ देखोगे भी कि बहुत सारे लोग गाइस अपने काम को करने पे थकते नहीं हैं, उनमें जुनून होता है उस काम को करने का। बार बार बोला जाता है जुनून लेके आओ, जुनून, एम्प्लॉयज़ को बोलते रह जाते हैं जुनून, एम्प्लॉयज़ काम करने में इंटरेस्टेड नहीं है इसलिए जुनून नहीं है। तो इसलिए आपको वो काम सिलेक्ट करना है पैसे को देखकर नहीं, अपने इंटरेस्ट को देखकर। देखो उसमें मेरा फ्यूचर है या नहीं है, उसमें मेरी कितनी इनकम हो सकती है, सोचो ना, सोचो ना, सोच के पैसे थोड़ी लग रहे हैं। तो इस बेस पर डिसीजन बिल्कुल नहीं लेना कि हाईएस्ट सैलरी पैसे को देखकर, वरना पैसे के पीछे जब भागोगे तो पैसा हमेशा आपके आगे ही रहेगा।
ठीक है, तो मेंटली अपने आप को काम करना है, अपने मेंटली कहते हैं ना, दिमाग से जो खेलता है वो बहुत पैसा कमाता है, शरीर से जो काम करता है वो कम कमाता है। मजदूर हमेशा आपने देखा होगा कम पैसा कमाता है, लेकिन सीईओ किसी कंपनी का हमेशा ज़्यादा कमाते हैं। क्यों? क्योंकि वो दिमाग से खेल रहे होते हैं। तो यहाँ पे दिमाग के खेलने की बात है भाई, भगवान ने सबको एक जैसा दे रखा है, यूज़ करना सीखना है बस, और उसमें आप जब चलाओगे उस चीज़ को तो यूज़ करना सीख जाओगे। तो मेहनत करनी है किस पे, दिमाग चलाने पर सोचो। और अगर आपको कोई भी गाइस अगर आ, मतलब दिक्कत आ रही है, कुछ नहीं समझ पा रहे हो, तो आप मेरे साथ अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हो, यानी कि अपनी बातें शेयर कर सकते हो। Instagram पर मेरी आईडी है Tabita Massey. अगर आप किसी करियर ऑप्शन को लेके कंफ्यूज हो तो भी आप मेरे साथ शेयर कर सकते हो। और बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, पैसे नहीं लगते दिमाग को चलाने के, चलाओ खूब चलाओ और एक अच्छा करियर ऑप्शन चूज़ करो जिसमें आप बहुत ऊंचाइयाँ छू सको। Thank you guys.